नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर मैं आपका स्वागत करता हूं Fantasy Winning 11 YouTube channel पर। और दोस्तों हमेशा की तरह आशा यही करता हूं कि आपके चेहरे पर मुस्कान होगी। साथ ही साथ दोस्तों यहां से मिलने वाला डीप एनालिसिस और बेस्ट प्रेडिक्शन, जिसकी दम पर आप शानदार विनिंग कॉम्बिनेशन सेट कर पा रहे होंगे, जो आपको ग्रैंड लीग और HEAD TO HEAD दोनों ही प्रकार की लीगों में काफ़ी अच्छी विनिंग करा कर दे रहा होगा। दोस्तों इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं Bengal inter district T twenty tournament के मुकाबले नंबर चौदह के बारे में। दोस्तों बात करें टीम के कॉम्बिनेशन से पहले दोनों ही टीमों के बारे में, तो दोनों ही टीमों ने अभी तक टूर्नामेंट में अपने एक एक मुकाबले खेल लिए हैं। BIC के बारे में बात करें दोस्तों तो ये मुकाबला जीत चुके हैं और वहीं HOD की टीम ने ये पहला ही मुकाबला यहाँ पर हारा है। दोस्तों बात करें दोनों ही टीमों से जुड़े हुए विकेट के बारे में, यानी देखते हैं क्या कहती है पिच रिपोर्ट। दोस्तों पिच रिपोर्ट के बारे में बात करें तो टॉस यहाँ पर काफ़ी इंपॉर्टेंट रहने वाला है। जो भी टॉम जी जो भी टीम दोस्तों टॉस यहाँ पर जीतेगी वो पहले बल्लेबाजी करने का फैसला लेने वाली है, क्योंकि इस विकेट पर हमेशा दोस्तों ये देखा गया है, पिछले जो बारह मुकाबले देखे गए हैं वहाँ पर बाद में बल्लेबाजी करना काफ़ी मुश्किल होता है। और दोस्तों कई दोस्तों जो इनमें से बारह मुकाबलों में से दोस्तों आठ मुकाबले ऐसे रहे हैं जो कि पहले बल्लेबाजी करने वाली टीम जीती है और चार मुकाबले ऐसे रहे हैं जिसमें दोस्तों बाद में बल्लेबाजी करने वाली टीम जीती है। यानी देखा जाए दोस्तों तो जो आठ मैच जीते हैं इनमें दोस्तों आठ में से छः बार का टीम छः बार टीम के साथ ऐसा हुआ है कि सेकंड बल्लेबाजी करने वाली टीम ऑल आउट हुई है। यानी देखा जाए दोस्तों यहाँ पर हम दोनों ही टीमों की मजबूती के बारे में बात करें तो BIC की टीम काफ़ी मजबूत है HOD के मुकाबले, क्योंकि दोस्तों दोनों ही टीमों ने अपने जो पहले पहले मुकाबले खेले हैं, दोनों ही टीमों ने अपने पहले पहले मुकाबलों में पहले पहले बल्लेबाजी की है। यानी देखा जाए दोस्तों तो पहले बल्लेबाजी करने के बाद दोस्तों BIC की टीम जीती है, लेकिन HOD की टीम पहले बल्लेबाजी करने के बावजूद दोस्तों इस मुकाबले को हार गई। दोस्तों चौरासी रन पर यह टीम ऑल आउट हो गई थी, वहीं सामने वाली टीम के मात्र इन्होंने चार विकेट गिरा पाए हैं। यानी देखा जाए दोस्तों तो पिच कंडीशन के हिसाब से भी HOD की टीम फ़ायदा नहीं उठा पाई है। और दोस्तों बात करें यदि टॉस के बारे में, यदि BIC की टीम यहाँ से टॉस जीतती है और पहले बल्लेबाजी दोस्तों चुनने वाली है तो ऐसे में दोस्तों हमको छः से सात प्लेयर BIC के हमें टीम में लेना पड़ेगा। और दोस्तों इनमें से छः से सात प्लेयर में से कोशिश यही रहेगी कि कम से कम दोस्तों हम इनकी इनिंग के सोलह से बीस ओवर कवर करने की कोशिश करें, क्योंकि दोस्तों पूरी उम्मीद है कि HOD टीम ऐसे में यहाँ से हारने वाली है। और वहीं अगर दोस्तों HOD की टीम पहले बल्लेबाजी करती है टॉस जीतने के बाद, तो हमें BIC की टीम के दोस्तों कम से कम छः प्लेयर तो लेना ही पड़ेगा, जिनमें दोस्तों पूरी कोशिश फिर एक बार रहेगी कि HOD के दोस्तों बल्लेबाजों को ऑल आउट ये टीम करने वाली है, तो यहाँ पर बॉलर हमें सबसे ज़्यादा BIC के ही खिलाना है। यानी देखा जाए दोस्तों दोनों तरफ से बात करें तो दोस्तों BIC को हमें सबसे ज़्यादा प्रेफरेंस देना है, यहाँ पर उनमें भी दोस्तों बॉलरों को सबसे ज़्यादा प्रेफरेंस देना है। यानी हम आराम से चार बॉलर यहाँ से ले सकते हैं, जिनमें से दोस्तों दो और तीन बल्लेबाज टॉप ऑर्डर के उठा सकते हैं। दोस्तों हर प्लेयर के बारे में डिटेल बात करने वाले हैं, खासतौर पर दोस्तों देखने वाले हैं बैटिंग ऑर्डर किस प्रकार से रहने वाला है और दोनों ही टीमों में दोस्तों दोनों ही टीमों में ऐसे कौन से बॉलर हैं जो अपने चार ओवर कंप्लीट कर रहे हैं। लेकिन दोस्तों उससे पहले यदि आप हमारे चैनल पर पहली बार विजिट हुए हैं, हमारी वीडियो को पहली बार देख रहे हैं तो दोस्तों वीडियो को लाइक करना बिल्कुल भी ना भूलें और साथ ही साथ दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दें। दोस्तों बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें ताकि हमारी आने वाली वीडियोज़ का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके। और दोस्तों यदि आप हमारे TELEGRAM CHANNEL से नहीं जुड़े हैं तो डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा, आप बड़ी आसानी से वहां से हमसे जुड़ सकते हैं। दोस्तों वीडियो को पूरी देखिएगा, आपको बहुत ही मज़ा आने वाला है। और ख़ास तौर पर दोस्तों आपको बैटिंग ऑर्डर का और चार ओवर जो ओवर बॉलर फेंकने वाले हैं उनकी पूरी जानकारी मिलने वाली है। तो सबसे पहले हम शुरुआत करेंगे विकेट ऑर्डर की, विकेट कीपिंग के बल्लेबाजों के साथ। यहाँ पर दोस्तों तीनों बल्लेबाज आपको ऐसे दिखाई देने वाले हैं जो आपको ग्रैंड लीग में डिफरेंट पिक के तौर पर दोस्तों हंड्रेड परसेंट काम करने वाले हैं, क्योंकि दोस्तों तीनों ये बल्लेबाज हैं टॉप ऑर्डर में बल्लेबाजी कर रहे हैं। तो सबसे पहले यदि बात करें अपन दोस्तों घोष के बारे में, तो टीम के लिए पिछले मुकाबले में नंबर तीन पर इन्होंने बैटिंग की है और यहाँ पर चौंसठ रन बनाने में ये प्लेयर कामयाब रहा है। यानी देखा जाए दोस्तों टॉप ऑर्डर पर बल्लेबाजी कर रहा है, BIC का बल्लेबाज है, आसानी से आप इन्हें पिक कर सकते हैं। इसके अलावा दोस्तों बात करें अपन कबीराज के बारे में, तो टीम के लिए ये प्लेयर ओपन कर रहा है और पहले ही बल्लेबाजी करते हुए तैंतीस रन इनके बल्ले से भी निकले हैं। और दोस्तों इसके बाद यदि बात करें अपन मोहम्मद अनीफ अंसारी के बारे में, तो दोस्तों HOD के लिए नंबर एक यानी कि ओपन ये आता है। हालांकि पिछले मुकाबले में नौ ही रन इनके बल्ले से निकले हैं। और दोस्तों HEAD TO HEAD में आप इनको ड्रॉप कर सकते हैं, क्योंकि दोस्तों इनके पास जो स्ट्राइक बॉलर है ना, BIC के पास काफ़ी शानदार स्ट्राइक बॉलर हैं, ऐसे में दोस्तों इनका विकेट जल्दी गिर सकता है। दोस्तों यहाँ से हमें मात्र एक ही प्लेयर लेकर चलना है। तो दोस्तों ऐसे में आप ग्रैंड लीग में डिफरेंट पिक के तौर पर दोस्तों अलग अलग इन दोनों प्लेयरों को लेकर चल सकते हैं। लेकिन बात करें यदि HEAD TO HEAD के लिए एक प्लेयर लेते हैं, यहाँ पर दोस्तों हम घोष के साथ जाने वाले हैं। दोस्तों बल्लेबाजी की थोड़ी देर से बात करेंगे, यानी पहले देख लेते हैं अपन ऑलराउंडर और बॉलर्स के बारे में बात करें। यहाँ से दोस्तों हमें आसानी से पूरे बॉलर्स मिलने वाले हैं, इसलिए दोस्तों हम पहले ऑलराउंडर और बॉलर सेक्शन की यहाँ पर बात कर रहे हैं। सबसे पहले बात करेंगे आमिर गानी के बारे में, तो टीम के लिए नंबर छः पर बैटिंग करते हैं दोस्तों, HOD के लिए नंबर छः पर उतर रहे हैं। इसका मतलब यह है कि इनकी बैटिंग हंड्रेड परसेंट आने वाली है। और अच्छी बात दोस्तों ये है कि ये अपने बॉलिंग स्पेल के दोस्तों बॉलिंग स्पेल ख़त्म कर रहे हैं, यानी पहले ही मुकाबले में चार ओवर इन्होंने फेंके हैं और दो विकेट निकालने में ये प्लेयर कामयाब रहा है। वहीं रनों की बात करें तो बारह रन ही हालांकि इनके बल्ले से निकले हैं, लेकिन छठवें नंबर पर बैटिंग कर रहे हैं तो इनकी बैटिंग दोस्तों कन्फर्म यहाँ पर रहने वाली है। इसके अलावा दोस्तों बात करें अपन भंडारी के बारे में, सातवें नंबर पर दोस्तों BIC के लिए ये प्लेयर उतर रहा है। और दोस्तों बात करें तो ये प्लेयर बॉलिंग नहीं करता है, ऐसे में आप हंड्रेड परसेंट इनको ड्रॉप कर सकते हैं, क्योंकि सातवें नंबर पर यदि दोस्तों बैटिंग कर रहे हैं बैटिंग कर रहे हैं BIC के लिए दोस्तों ऐसे में इनकी बैटिंग आना थोड़ा मुश्किल है। इसके अलावा दोस्तों बात करेंगे अपन सूरज चौधरी के बारे में, जो कि मात्र छः आठ परसेंट लोगों ने अपनी टीम में सेलेक्ट किया है। दोस्तों BIC के लिए पाँचवें नंबर पर ये बल्लेबाजी कर रहे हैं, तो ऐसे में दोस्तों अभी आप भी इनको छोड़कर चल सकते हैं। दोस्तों बात कर रहे हैं राजदीप पाल के बारे में, ये प्लेयर ऐसा है जिसको आपको टीम में सेलेक्ट करना है। चौथे नंबर पर दोस्तों बल्लेबाजी ये करने आता है BIC के लिए दोस्तों, और ज़्यादा विकेट BIC के गिरने वाले नहीं है, ऐसे में इनकी बैटिंग दोस्तों कंफर्म रहने वाली है। पिछले मुकाबले में दोस्तों इन्होंने चार ओवर भी फेंके हैं, तो आपके लिए दोस्तों देखा जाए तो परफेक्ट ऑलराउंडर ये प्लेयर आपको आसानी से ज़्यादा पॉइंट दिलाने वाला है और एक विकेट पिछले मुकाबले में इन्होंने निकाल कर टीम के लिए दिया है। इसके अलावा दोस्तों बात करें HOD के बारे में, तो यहाँ पर राज बाहर को हमें लेना पड़ेगा, क्योंकि दोस्तों HOD के लिए ये बल्लेबाज सातवें नंबर पर बॉलिंग बैटिंग तो करता ही है, साथ ही साथ बॉलिंग भी दोस्तों चार ओवर फेंक कर जा रहा है। और दोस्तों हालांकि पिछले मुकाबले में विकेट नहीं मिला है, लेकिन दोस्तों बात करें चार ओवर फेंक रहा है, ये आपके लिए मस्ट पिक रहने वाला है। दोस्तों जो बॉलर चार ओवर फेंक रहा है वो इस पिच पर आराम से विकेट निकालने में सक्षम हो सकता है। दोस्तों इसके अलावा बात करें यदि मोहम्मद इमरान अंसारी के बारे में, तो 95% लोगों ने अपनी टीम में शामिल किया है, क्योंकि दोस्तों BIC के लिए खेलते हैं, स्ट्राइक बॉलर ये हैं और पहले ही मुकाबले में दोस्तों चार ओवर फेंकने के बाद चार विकेट अपनी टीम के लिए इन्होंने निकाल कर दिए हैं। इसके अलावा दोस्तों बात कर रहे हैं अपन सब्यसाची दास के बारे में। दोस्तों एक ही ओवर उन्होंने फेंका था और एक विकेट टीम के लिए निकाला है। और दोस्तों बैटिंग ऑर्डर भी इनका नीचे आता है, यानी ऐसे में देखा जाए दोस्तों तो आप इनको ड्रॉप कर सकते हैं, क्योंकि HOD के लिए ये प्लेयर खेल रहा है, तो आप इनको ड्रॉप कर सकते हैं आसानी से। लेकिन दोस्तों यदि अब हमको आगे अच्छे बॉलर नहीं मिलते हैं तो ऐसे में हम इनको लेकर चलने वाले हैं। दोस्तों अब बात करें चक्रवर्ती के बारे में, तो नब्बे परसेंट लोगों ने अपनी टीम में शामिल किया। दोस्तों ये HOD के लिए चार ओवर कंप्लीट कर कर दे रहा है। हालांकि पिछले मुकाबले में दोस्तों एक विकेट निकालने में ये प्लेयर कामयाब रहा था। चार ओवर कंप्लीट करने के बाद एक विकेट टीम के लिए इन्होंने निकाला है। दोस्तों कोशिश यही करेंगे कि 40 ओवर में से कम से कम हमारे बॉलर बत्तीस से छत्तीस ओवर दोस्तों यहाँ पर कवर करें, जिससे दोस्तों ज़्यादा से ज़्यादा विकेट हमें मिलने वाले हैं। क्योंकि दोस्तों बात करें दोनों ही टीमों में, यानी इस टूर्नामेंट की बात करें ना, तो यहाँ पर एवरेज जो स्कोर आता है वो आता है एक सौ बीस का। दोस्तों एवरेज स्कोर 120 से भी कम का 20 ओवर के मैच में आ रहा है। तो ऐसे में देखा जाए दोस्तों तो हमें सबसे ज़्यादा पॉइंट दिलाने वाले हैं बॉलर, और बॉलरों को हम सबसे पहले पिक कर कर चलने वाले हैं। दोस्तों चक्रवर्ती की यहाँ पर बात हो गई है। इसके बाद बात कर रहे हैं रोहन पांडे के बारे में। सत्तर परसेंट लोगों ने अपनी टीम में शामिल किया है। तीन ओवर पिछले ही मुकाबले में फेंके हैं और एक विकेट निकालने में ये प्लेयर कामयाब रहा है। BIC के लिए दोस्तों खेलता है, हंड्रेड परसेंट हम इनको अपनी टीम में पिक करने वाले हैं। इसके अलावा दोस्तों बात कर रहे हैं अपन दीपक दीपक कुमार सिंह के बारे में। छः परसेंट लोगों ने अपनी टीम में शामिल किया है। पिछले मुकाबले में तीन ओवर उन्होंने फेंके थे, हालांकि विकेट निकाल कर नहीं दे पाए हैं। लेकिन दोस्तों बात करेंगे तो हमें यहाँ से HOD के तीन बॉलर आराम से सिलेक्ट कर सकते हैं। दो अभी हमने सिलेक्ट कर लिए हैं, एक बॉलर दोस्तों हमको आगे मिलने वाला है जो बैटिंग भी करता है। दोस्तों इसके अलावा BIC के हमने तीन बॉलर ले लिए हैं। दोस्तों वो बात करें एक ऑलराउंडर से लिया था तो आसानी से हमारी दोस्तों जो बॉलर हैं वो लगभग लगभग कवर होने वाले हैं और जो बॉलर बच रहे हैं वो बल्लेबाजी सेक्शन से हम कवर करने वाले हैं। दोस्तों यदि आपको वीडियो पसंद आ रही है तो वीडियो को लाइक करना बिल्कुल भी ना भूलें। चैनल पर नए हैं दोस्तों तो सब्सक्राइब जरूर कर दें। दोस्तों अब यदि बात करें अपन प्रयास घोषाल के बारे में तो टीम के लिए नंबर छः पर बैटिंग करते हैं, BIC के लिए बैटिंग कर रहे हैं। दोस्तों आप इनको ड्रॉप कर सकते हैं क्योंकि BIC की टीम यदि पहले बैटिंग करती है निश्चित तौर पर दोस्तों इनको काफ़ी कम गेंदें खेलने को मिलने वाली हैं। ऐसे में दोस्तों आप इन्हें ड्रॉप कर सकते हैं। और दोस्तों आप देख सकते हैं नब्बे परसेंट लोगों ने शामिल किया है, आप इन नब्बे परसेंट का हिस्सा बिल्कुल मत बनिएगा। दोस्तों अब बात करें यदि आसिफ हुसैन के बारे में तो ये पचासी परसेंट लोगों ने टीम के लिए सिलेक्ट किया है, HOD के लिए नंबर पाँच पर बैटिंग करता है। लेकिन दोस्तों हम आने वाले बल्लेबाज को टीम में रखने वाले हैं, इसको अभी ड्रॉप कर कर चलने वाले हैं। दोस्तों बात करेंगे अभिषेक मिश्रा के बारे में, टीम HOD के लिए दोस्तों ये प्लेयर ओपनिंग करता है। दोस्तों इस प्लेयर के साथ आप आसानी से जा सकते हैं। दोस्तों अब यदि बात करें अपन बनर्जी के बारे में तो दोस्तों ये है जो बल्लेबाज नहीं है, बॉलिंग ये प्लेयर करता है और चार ओवर दोस्तों कंप्लीट करता है। हालांकि पिछले मुकाबले में विकेट नहीं मिला है, BIC के लिए खेलता है, काफ़ी शानदार दोस्तों पिछले मुकाबले में इनका इकोनॉमी रहा था। तो ऐसे में दोस्तों आप इनको हंड्रेड परसेंट पिक कर सकते हैं। दोस्तों अब यदि बात करें अपन बासु के बारे में, BIC के लिए ओपन ये करता है और दोस्तों पिछले मुकाबले में तीन रन भी बनाए हैं और तीन ओवर फेंकने के साथ दो विकेट भी अपनी टीम के लिए निकाल कर दिए हैं। यानी देखा जाए दोस्तों तो ये बॉलर आपके लिए काफ़ी शानदार बॉलिंग करने वाला है। और दोस्तों यहाँ से भी हम दो बॉलर कवर कर चुके हैं, मतलब BIC के पूरे बॉलर हमने कवर कर लिए हैं। सामने वाली टीम दोस्तों हम जितने विकेट करेंगे पूरे विकेट दोस्तों हमारे रहने वाले हैं। दोस्तों इसके अलावा बात कर रहे हैं अपन सतीश घोष के बारे में, पचा पाँच परसेंट लोगों ने अपनी टीम में शामिल किया है। दोस्तों HOD के लिए नंबर चार पर बैटिंग करते हैं, पिछले मुकाबले में ग्यारह रन इनके बल्ले से निकले थे। इसके अलावा दोस्तों मोहम्मद अंसारी के बारे में बात करें तो तीसरे नंबर पर बैटिंग करते हैं, पिछले मुकाबले में तेरह रन इनके बल्ले से निकले। दोस्तों ये टीम की अब सिलेक्शन की बात करें तो सबसे पहले दोस्तों हम ऑलराउंडर सेक्शन पर आने वाले हैं और यहाँ पर अमीर गानी को हम अपनी टीम में रखने वाले हैं। इसके बाद दोस्तों थोड़ा नीचे आते हैं और यहाँ से राजभार को हम अपनी टीम में रखने वाले हैं। इसके अलावा दोस्तों राजदीप पाल को अपनी टीम में हम लेने वाले हैं। दोस्तों इमरान अंसारी को टीम में लेंगे। इसके बाद दोस्तों चक्रवर्ती को अपनी टीम में हम जगह देने वाले हैं। और बात करें दोस्तों रोहन पांडे को भी हम अपनी टीम में लेने वाले हैं। छह प्लेयर दोस्तों हम यहाँ से आसानी से ले सकते हैं दोनों ही सेक्शन से। दोस्तों अब बात करें यहाँ से हमें सबसे पहले दोस्तों बॉलर को लेना है, जो कि एक बनर्जी हैं और दूसरे दोस्तों अरिजीत बासु हैं। ये दोनों को हम अपनी टीम में लेने वाले हैं। और अब बात करें दोस्तों BIC के लिए जो ओपन करता है दोस्तों वो हमने ले लिया है। लेकिन दोस्तों अब बात करें और जो कि हम HOD के प्लेयर लेने वाले हैं।
HOD में देखें दोस्तों तो हुसैन को हम अपनी टीम में रखेंगे। इसके साथ ही दोस्तों विकेट कीपिंग से हम दो प्लेयर लेने वाले हैं और दोनों प्लेयर दोस्तों हम BIC के लेने वाले हैं, क्योंकि टीम के लिए ओपन और नंबर तीन पर दोस्तों ये बल्लेबाजी कर रहे हैं। दोस्तों ये टीम हमारी बनकर तैयार हुई है। और दोस्तों कैप्टन वाइस कैप्टन की बात करें तो हम यहाँ पर दोस्तों कैप्टन वाइस कैप्टन की बात करें तो आप अरिजीत बासु को दोस्तों डिफरेंट पिक के तौर पर कैप्टन वाइस कैप्टन ट्राई आराम से कर सकते हैं, क्योंकि टीम के लिए ओपन कर रहे हैं और दोस्तों बॉलिंग में पिछले मुकाबले में तीन ओवर फेंक कर दो विकेट टीम के लिए निकाले थे। इसमें इसके अलावा दोस्तों आमिर गानी को आप हंड्रेड परसेंट ट्राई कर सकते हैं दोस्तों। और डिफरेंट और डिफरेंट पिक की बात करें तो दोस्तों यहाँ पर आपको बॉलिंग सेक्शन में दिख रहे होंगे दोस्तों मोहम्मद अमीर अंसारी, जो कि दोस्तों पिछले ही मुकाबले में चार ओवर फेंकने के बाद चार विकेट अपनी टीम के लिए निकाल चुके हैं। दोस्तों इस तरह से आप आसानी से टीम बना सकते हैं। और दोस्तों वीडियो यदि पसंद आई है तो वीडियो को लाइक जरूर कर दें, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब जरूर कर दें। TELEGRAM CHANNEL से जुड़ने के लिए डिस्क्रिप्शन में आसानी से आपको लिंक मिल जाएगा और दोस्तों बड़ी आसानी के साथ आप हमसे वहाँ से जुड़ जाएंगे। दोस्तों मिलते हैं अपन अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय, जय हिंद दोस्तों।